हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम चैप्टर 31 स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसमें हम स्टार्ट करने जा रहे हैं VBA Functions. तो इसको स्टार्ट करने से पहले वही एक रिक्वेस्ट है मेरी कि ये एज चैप्टर 31 है तो डायरेक्ट आप इसको ना देखें। अगर आप पहली बार मैक्रोज या VBA देख रहे हैं, पहले मेरे पुराने चैप्टर देख लें। मैं रिकमेंड करूँगा चैप्टर 1 से स्टार्ट करें। और आपको ये सारे चैप्टर्स, इसके प्रीवियस चैप्टर्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हो, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों। इसका नाम है VBA Functions या फॉर्मूलेज। फंक्शंस फॉर्मूलेज क्या हो गया, जैसे लेफ्ट का फॉर्मूला हो गया, फंक्शन हो गया, या तो Right का, Mid का, फाइंड का, वीलुकअप, ये सब अपना क्या है, फंक्शंस है, मतलब ये एक्सेल के फॉर्मूलेज हैं। तो वो कैसे लगाने हैं आपको कोडिंग के थ्रू या मैक्रो के थ्रू या VBA के थ्रू, तो वो जानेंगे आज हम। तो चलते हैं अपनी वर्किंग शीट में। और यहाँ पे दो टाइप के फंक्शंस होते हैं, एक इनबिल्ट फंक्शंस, इनबिल्ट मतलब जो एक्सेल में ऑलरेडी हैं, जैसे लेफ्ट का हो गया, Right का हो गया, Mid का हो गया, फाइंड का हो गया, ठीक है। और यही हम आज चारों डिस्कस करेंगे क्योंकि ये थोड़े छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं और अपना काम यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम फंक्शंस को सीखने का। और दूसरा होता है यूजर डिफाइंड फंक्शंस, यूडीएफ। इसमें क्या होता है कि हम लोग अपने नाम से फॉर्मूला बना सकते हैं या जिस भी नाम से आप फॉर्मूला बनाना चाहो उस नाम से बना सकते हो, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट कोडिंग स्टार्ट नहीं करूंगा, पहले आपको ये लेफ्ट, Right, Mid और फाइंड फंक्शन के बारे में थोड़ा सा बता दूं कि ये होते क्या हैं एक्चुअली, जल्दी से, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा। फिर हम लोग अपने कोडिंग विंडो पे जाएंगे और इनके लिए कोड करेंगे, ठीक है। तो लेफ्ट का जैसे आपको पता है सिंपली इक्वल्स टू लेफ्ट लिखना होता है, फिर टैब मार के ये टेक्स्ट देना होता है कि कौन से, आ, आ, कहाँ से आप इसका लेफ्ट चाहते हो, कौन से टेक्स्ट से या सिलेक्शन। फिर उसके बाद कितने डिजिट्स तक का आपको लेफ्ट के नंबर चाहिए। फॉर एग्जांपल मुझे 5 डिजिट तक चाहिए, तो मैंने यहाँ पे पहले वो सेलेक्ट कर लिया टेक्स्ट, फिर उसका 5 लिख दिया, फिर एंटर मार दिया, ये आ गया 5 डिजिट तक का लेफ्ट के नंबर्स आ गए। लाइकवाइज आपका Right का है, Right में गए हम लोग, ठीक है। सेम फिर सेलेक्ट कर लिया टेक्स्ट, कौन सा टेक्स्ट से आप 5 नंबर चाहते हो Right के, हम ये ए टू सेल के नंबर से 5 चाहते हैं तो कॉमा 5 लिखा, एंटर, ये फोर, फोर भी लिख लो, उन्होंने 5 लिखा है, 4 लिख दिया, एंटर मारा, तो यहाँ से अपने 4 डिजिट्स आ गए। Mid में क्या है कि Mid में थोड़ा सा अलग है, इक्वल्स टू Mid लिखेंगे, टैब मारेंगे, ठीक है। फिर ये पूछ रहा है कि आपको कौन से टेक्स्ट से चाहिए, तो टेक्स्ट तो वही सेम ही रहेगा। और आपको कौन से, अ, नंबर से Mid चाहिए, मतलब ये पूछ रहा है कि कहाँ से स्टार्ट करूँ मैं Mid देना आपको, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ 1 2 3, आर, आर से स्टार्ट दे, फिर आर से कॉमा, कितने डिजिट्स का आपको ये Mid का नंबर चाहिए, तो मैं चाहता हूँ आर के बाद 2 डिजिट या 3 डिजिट, डिजिट दो भी जो भी आपको चाहिए। तो मेरे को 2 डिजिट चाहिए तो मैं 2 लिख लेता हूँ, एंटर मारता हूँ, ये आपका देखो इसने Mid का फंक्शन है जो वो दे दिया, ठीक है, ये हो गया। और फाइंड के में क्या है, देखो फाइंड में जाएंगे हम लोग। अब ये बोल रहा है कि फाइंड टेक्स्ट, मतलब क्या फाइंड करवाना चाहते हो आप किसी भी सिलेक्शन से, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे, जैसे यहाँ पे जो स्पेस है वो फाइंड करवाना चाहता हूँ, या फिर आप कुछ भी ले सकते हो, जैसे ए फाइंड करवाना चाहता हूँ मैं, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने लिखा ए, ए फाइंड करवाना चाहता हूँ मैं, ठीक है। ए फाइंड करवाना चाहता हूँ, कहाँ से फाइंड करवाना चाहते हो, यहाँ से फाइंड करवाना चाहता हूँ, ठीक है ना। और आ, ये ना एक्चुअली फाइंड जो फंक्शन है, एक तो आपको एक, एक ही ये पोजीशन बताएगा कि ये पोजीशन है कहाँ पे। तो ये पोजीशन जैसे एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे ए है ना, तो ये बताएगा आपका ए जो है, ये फाइंड फंक्शन ये चौथे नंबर पे है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि कहाँ से आप ए की पोजीशन जानना चाहते हो। मैं कहता हूँ पहले से ही काउंट कर लो, आप वी से ही काउंटिंग शुरू कर दो, एक लिख देगा। अगर दो, दो लिखोगे तो ये आई से काउंटिंग करके आपको तीन बताएगा। यहाँ पे मैंने वी लिखा है तो ये चार बता देगा। एंटर मारा, ये बोल रहा है कि चौथे नंबर पे आपका ए है, ठीक है। ऐसे ही एंटर करोगे ये सारा पता चल जाएगा आपको, ठीक है। और थोड़ा सा इसमें किया, ये वैल्यू है सारी है, एफ टू किया मैंने, ये देखो ये ए सिक्स ले रहा है, ए ए इसमें है ही नहीं इसलिए ये हैश ले लिया इसने, चलो कोई बात नहीं, ये नहीं है तो। और मैंने ये फाइंड का फंक्शन इसलिए किया है दोस्तों यहाँ पे यूज, क्योंकि मैं एक चीज़ चाहता हूँ, मैं क्या चाहता हूँ कि ये फर्स्ट नेम निकलवाना चाहता हूँ यहाँ से, ठीक है ना। तो जैसे मैं फर्स्ट नेम निकालने के लिए आपको लेफ्ट, लेफ्ट और फाइंड दोनों कम, फंक्शंस कंबाइन यूज करने पड़ेंगे। वो कैसे कंबाइन यूज करने पड़ेंगे, इसलिए कंबाइन यूज करने पड़ेंगे। जैसे लेफ्ट में हमने कह दिया पाँच डिजिट तक के लेफ्ट के डिजिट्स दे दो। अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है, विराट सही आ गया, बाबर सही आ गया, साकिब सही आ गया, क्योंकि इनके पहला जो नाम है पाँच पाँच डिजिट के हैं। लेकिन संदीप देखो, संदीप तो सही नहीं आया ना। लियोनेल को देखो, मेसी को, ये लियोनेल भी सही नहीं आया ना। तो अब हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कुछ हमें ऐसा मिल जाए, जैसे ये पाँच है, ये डायनेमिक हो जाए, मतलब ये हमें ऐसा बता दे, जैसे यहाँ पे आप देखो एक चीज़ कॉमन है, हर जगह स्पेस है, तो हमको कुछ ऐसा मिल जाए कि हमें ये पता चल जाए कि ये स्पेस कौन से नंबर पे है, ठीक है, बस वही यहाँ पे आ जाए, ठीक है। और ये पता करने के लिए अपने को ये फाइंड फंक्शन का यूज़ करेंगे हम लोग। यहाँ पे जैसे हम लोगों ने ए फाइंड करवाया है ना, वैसे हम क्या करेंगे, हम कह देंगे भाई तुम हमें स्पेस फाइंड करके दो कि कौन सी पोजीशन पे है ये, जिससे हम अपना फर्स्ट नाम टाइप करवा लेंगे। तो ये स्पेस हमने फाइंड किया और ये इसको हम लोग फॉर्मूला को लास्ट तक ले जाएंगे। तो ये देखो, ये इसने बता दिया इसमें स्पेस छठे नंबर पे है, इसमें भी छठे छठे, इसमें आठवें नंबर पे और इसमें सातवें नंबर पे है। अब इससे क्या होगा कि ये जो हमारा लेफ्ट का फंक्शन है, यहाँ पे पाँच जो है, इसकी जगह हम क्या करेंगे, ये वाला सेल डाल देंगे। ये वाला सेल डालने से क्या होगा कि ये डायनेमिक बन जाएगा, ये जो पाँच है आपका ये बन जाएगा डायनेमिक। देखो मैं करके दिखाता हूँ कैसे डायनेमिक बनेगा ये।
ये करेंगे इक्वल्स टू लेफ्ट, ठीक है। लेफ्ट को कहाँ से चाहिए आपको, लेफ्ट हमें चाहिए यहाँ से। अब कितने नंबर्स तक चाहिए, तो ये जो हमारा फाइंड के फंक्शन के थ्रू हमने डायनेमिक बना रखा है कि जहाँ भी स्पेस आए उतना काउंट हो जाए, ठीक है, ऑटोमेटिक। तो ये हमने इसको सेलेक्ट किया, ब्रैकेट बंद किया, एंटर मारा और ये देखो यहाँ हम इसको ड्रैग कर लेते हैं और ये देखो बहुत बढ़िया सारे फर्स्ट नेम आ गए हमारे, ठीक है, समझ गए। तो फाइंड फंक्शन को का ये यूज है, हमने इसको ऐसे यूज किया लेफ्ट के साथ कंबाइन करके। अब क्या है, अब देखो दोस्तों इसमें क्या है कि ये तो आपका यहाँ पे F2 आपने ये सीधा फाइंड का यहाँ पे सेल ही सेलेक्ट करके डाल दिया। दूसरा क्या तरीका है, इसका हम लोग फार्मूला कॉपी करेंगे, ठीक है। ये फाइंड का फार्मूला हमने कॉपी किया यहाँ से और हम क्या करेंगे, विराट पे जाएंगे और जो F2 cell है यहाँ पे फाइंड का फॉर्मूला लगा हुआ है, तो ये F2 को हटाएंगे और ये फाइंड का फॉर्मूला यहाँ पेस्ट कर देंगे, एंटर मारेंगे और बढ़िया आपका देखो ये चीज़ आ गई। और आपको अब इसकी भी ज़रूरत नहीं है, आप इसको डिलीट भी कर दोगे तो भी यही आपकी फाइंड की वैल्यू आ गई। तो इस तरह से हमने लेफ्ट और फाइंड को कंबाइन करके फर्स्ट नेम जान लिया। अब चलते हैं अपनी विजुअल बेसिक की विंडो पे दोस्तों, और वहाँ से हम लोग देखते हैं कि कोडिंग कैसे की जाएगी इसकी। तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ये अपना लेफ्ट, लेफ्ट की जो वैल्यूज हैं उनको हम लोग देख लेते हैं कैसे निकालेंगे यहाँ पे। तो मैं ये लेफ्ट करता हूँ डिलीट, और इसके लिए बहुत ही सिंपल कोड है दोस्तों। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग लेफ्ट, ठीक है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट, और ये पूछ रहा है स्ट्रिंग, मतलब स्ट्रिंग आपका है ए टू रेंज पे, Right. तो अपने को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा रेंज। हमें क्या है ए टू में से लेफ्ट की वैल्यू चाहिए, तो ए टू लिख दो यहाँ पे, ए टू से चाहिए, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि क्या कितने डिजिट्स चाहिए आपको लेफ्ट से, तो हम लिख देते हैं पाँच चाहिए हमें, यहाँ पे हमने चार ही लिख देते हैं, तीन लिखते हैं, चलो तीन डिजिट्स चाहिए अपने को लेफ्ट से, ठीक है। तो ये हमने एंटर किया। अब ये एरर बता रहा है ये, क्योंकि ये आउटपुट नहीं दे पा रहा ना, आपने ये फॉर्मूला तो लिख दिया, अब इसको आउटपुट देने के लिए या तो आप दो तरीके हैं। पहले हम देखते हैं मैसेज बॉक्स के थ्रू कैसे आउटपुट हम लोग ले सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये मैसेज बॉक्स हमने डाल दिया यहाँ पे और ये हमारा बन गया लेफ्ट का फॉर्मूला। अब इसका हम नाम लिख लेते हैं मैक्रो का सब, और इसका नाम लिख लेते हैं फंक्शंस, VBA functions, ठीक है। और इसको कोड को हम लोग बीच में डाल देते हैं, कंट्रोल एक्स कंट्रोल वी, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये अपने को ये प्रिंट करके दिखा देगा, मतलब मैसेज बॉक्स के थ्रू दिखा देगा कि लेफ्ट की three digits A two range में क्या है या फिर विराट की क्या है। हमने इसको एफ एट किया, एफ एट किया, ये रन हुआ और ये देखो ये थ्री डिजिट्स इसने दिखा दी विराट कोहली की वी आई आर है। एक तो ये तरीका हो गया। अब दूसरा क्या है ना कि हम लोग इसको सी कॉलम में भी प्रिंट करवा सकते हैं। अब सी कॉलम में प्रिंट करवाने के लिए क्या है, आपको एक वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा। तो ये मैसेज बॉक्स तो आप अभी इसको कर दो कमेंट। अब वो वेरिएबल क्या डिफाइन करना पड़ेगा कि हमें लेना पड़ेगा dim L as long. L इसलिए लिया है क्योंकि लेफ्ट का हम लोग फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं तो एल ले लेते हैं, ठीक है ना। तो एल लेके अब कैसे हम लोग यहाँ पे ये वैल्यूज सारी ला सकते हैं लेफ्ट की, वो देख लो। एक तरीका तो आपको दिखा दिया मैसेज बॉक्स के थ्रू आप उसको प्रिंट करवा सकते हो। दूसरा तरीका यहाँ पे अगर प्रिंट करवाना तो कैसे होगा वो देख लो। अपने को वैल्यूज कहाँ चाहिए अब, अब अपने को वैल्यूज चाहिए सी टू से लेके सी सिक्स तक चाहिए, Right. तो हम यहाँ पे लिखेंगे रेंज, कॉलम हमारा हो गया सी एंड एल, अरे सॉरी यहाँ पे एल को डिफाइन नहीं किया, एल को डिफाइन कर देते हैं पहले। यहाँ लिखते हैं फॉर एल इक्वल्स, ये लूप के थ्रू करेंगे क्योंकि आपको हर बार ये प्रिंट करवाना है ना, दो से लेके छः रो तक यही प्रिंट करवाना है आपको, सब में वैल्यूज फिल करवानी है ना। तो इसमें ले लेते हैं हम लोग दो से लेके छः तक एल की वैल्यू टू सिक्स, और यहाँ पे अपने को रेंज दे देते हैं एल, क्योंकि अब क्या होगा एल देने से सबसे पहले वैल्यू इसमें आएगी, सी टू में आएगी। सी टू कौन सा है, ये वाला सेल है, तो यहाँ पे विराट का जो भी लेफ्ट की वैल्यू होगी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। डॉट वैल्यू इक्वल्स टू, अब ये वैल्यू जो है इसमें कौन सी आए, अब ये तो आपने बता दिया कि हमें इस सेल में वैल्यू चाहिए, अब इस सेल में वैल्यू कौन सी आए, तो वो कौन सी वैल्यू चाहिए अपने को, अपने को चाहिए ये वैल्यू लेफ्ट वाली। तो सिंपल फॉर्मूला कॉपी किया हमने, कंट्रोल we किया, लेकिन यहाँ पे इस सेल को भी डायनेमिक बनाना पड़ेगा क्योंकि ये खाली नहीं तो ए टू की <laughs> वैल्यू हर जगह प्रिंट करवा के दे देगा आपको फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि अपने को लिखना पड़ेगा ये वाला यहाँ से आपका ये क्राइटेरिया है, यहाँ से आपको लेफ़्ट पाँच या जो भी डिजिट्स चाहिए, तीन डिजिट्स चाहिए अपने को लेफ़्ट की इस सेल से, ए टू सेल से, ठीक है। तो एक तो आपका ये हो गया ए, ए तो फिक्स हो गया कॉलम आपका, एंड आपको ये रेंज चेंज करवानी है तो ए टू से चेंज करवानी, ए टू से लेके ए सिक्स तक की रेंज से आपको पिक करवा करवा के लेफ्ट लेफ्ट लेते रहना है इसे, ठीक है। तो अपना ये क्या है, एल अगर हम यहाँ लिख देंगे तो ये तो डायनामिक बन गया, ठीक है। पहली बार रन होगा, सी टू में वैल्यू चाहिए और ए टू से ये पिक करेगा और इसकी तीन लेफ्ट वैल्यू यहाँ डाल देगा, ठीक है। तो ये हमारा बन गया है फॉर्मूला। रेंज को थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, आगे कर देता हूँ और यहाँ पे अपना next for next loop close कर लेते हैं। यहाँ पे हम मैं लिख देता हूँ नेक्स्ट एल, नेक्स्ट एल, ठीक है। तो दूसरा तरीका दोस्तों, एक, एक तो मैसेज बॉक्स के थ्रू प्रिंट कराया था, अब क्या करेंगे, रेंज दे के ये सब में प्रिंट करवा लेते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको करते हैं F eight, F eight, F eight, देखो यहाँ पे आ गया वीर। अब ये नेक्स्ट वाला चलेगा लूप एफ एट। ये जैसे आपने पिछले वीडियोस देखे होंगे तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये अपना इजीली आपका काम हो सकता है इससे, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो मैं आगे बढ़ता हूँ, F eight, F eight, F eight, F eight, और ये देखो ये लियो तक मैंने ये प्रिंट करवा दिया ना। ऐसे ही सेम Right का कर लेते हैं दोस्तों, तो Right में भी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। यहाँ पे सिंपली आपको खाली क्या करना है, Right लिखना है, और ये अगर आप मैसेज बॉक्स के थ्रू पहले करके देख लेते हैं हम लोग Right वाले, ओके कर देते हैं। इसको कमेंट में डाल दिया मैंने, इसको भी कमेंट में डाल दिया, मैसेज बॉक्स को ओपन कर लिया। Right में भी सेम वही है, रेंज चाहिए होती है आपको, तो रेंज हमने डिफाइन कर रखी है, थ्री दे रखी है, तो इसको सिंपली मैं एफ फाइव प्रेस करता हूँ, देखो Right के तीन डिजिट्स आ जाएंगे यहाँ पे। ये आ गया एच एल आई, ये कोहली के Right के तीन डिजिट्स आ गए मैसेज बॉक्स के थ्रू। अब क्या करते हैं हम लोग, जैसे इसमें वैल्यूज प्रिंट करवाई थी लेफ्ट के लिए, Right के लिए भी करवा लेते हैं। तो ये वेरिएबल वेरिएबल सब सेम ही रखता हूँ मैं, ठीक है ना। उससे क्या होगा कि कोई फ़र्क इतना ज़्यादा पड़ना नहीं है, आप चाहो तो चेंज कर लेना वेरिएबल, मैंने एल ही रखना है, ठीक है। तो सिंपल यही करना है। <clears throat> हमने वहाँ लेफ्ट को कॉपी पेस्ट मारा था, यहाँ Right को लिया, कंट्रोल सी, सब कुछ तो सेम ही रहेगा, बस ये अपने को डी कॉलम में चाहिए ना, वैल्यूज प्रिंट करवानी है। सॉरी ये एक चीज़ चेंज होगी यहाँ पे, ये डी कॉलम में चाहिए, बाकी ये टू टू सिक्स ही रहेगा क्योंकि डी कॉलम में अपने को सारी जो तीन डिजिट्स लेंगे Right से वो चीज़ चाहिए। मैंने ऊपर से ये कॉपी कर लिया है Right का फॉर्मूला, यहाँ पे कंट्रोल we करूँगा, बस एक चीज़ यहाँ पे चेंज करनी पड़ेगी, कॉलम ए से अपने को वैल्यूज पिक करानी है एंड एल वाली, ठीक है। तो ये बन गई इसकी भी वैल्यूज। अब क्या करूँगा मैं, एफ एट करूँगा, देखो जल्दी जल्दी ये सारे वैल्यूज आ गए Right के, यहाँ पे आपके डी कॉलम में फिल हो गए, ठीक है। अब ऐसे ही मिड का फंक्शन है, मिड का भी सेम वही है। आ, एक तो तरीका है आप उसको मैसेज बॉक्स के थ्रू रन करवा लो, ठीक है, और दूसरा तरीका है आप उसको मैंने प्रिंट करवाया था यहाँ रेंज में इसकी, तो इसमें भी करवा के देख लेंगे। पहले मैसेज बॉक्स के थ्रू देख लेते हैं। तो इसमें क्या है, आपको मिड का फॉर्मूला थोड़ा अलग है दोस्तों, इसको मैं लगा के देखता हूँ एक बार। यहाँ पे डालते हैं हम लोग मिड ब्रैकेट स्टार्ट। अब ये पूछ रहा है कि स्ट्रिंग मतलब कहाँ से आप फॉर्मूला चाहते हैं, तो हम चाहते हैं इसको रेंज ए टू से, ठीक है। रेंज आपका हो जाएगा ए टू, ये ब्रैकेट स्टार्ट ए टू से अपने को पिक करवाना है, फिर कॉमा। तो अब कहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है, वही बात है। जैसे मान लो हम चाहते हैं तीन से स्टार्ट हो, मतलब ये मिड अपना, तो आर से स्टार्ट करवाना चाहते हैं हम तीन कॉमा और दो लेंथ हो इसकी, जो भी मिड आए अपना तीन के बाद स्टार्ट करा के दो दे दे अपने को, और ये इतना ही काम हो जाए अपना। मिड का फॉर्मूला हो गया। और इसको मैसेज बॉक्स के थ्रू प्रिंट करवा लेते हैं, मैसेज बॉक्स। तो एफ एट करता हूँ मैं, एफ फाइव ही कर लेते हैं। तो ये देखो आर ए, दो डिजिट्स आ गई इसकी आर ए की। ये तो मैसेज बॉक्स के थ्रू प्रिंट करवा लिया। अब हम लोग क्या करते हैं, वेरिएबल के थ्रू भी यहाँ सब में ये प्रिंट करवा लेते हैं इस रेंज में, ठीक है। तो सिंपली मैसेज बॉक्स को हम लोग करेंगे कमेंट, यहाँ पे यही सब रहने देते हैं, सब कुछ सेम रहेगा, बस एक चीज़ चेंज हो जाएगी यहाँ पे कि अपने को ये वैल्यू चाहिए ई कॉलम में, Right, तो इसको ई करेंगे, एल तो सेम ही रहेगा, टू टू सिक्स रहेगा, और यहाँ से मिड का फॉर्मूला कॉपी कर लेंगे। इसको हमने किया कंट्रोल सी और यहाँ पेस्ट कर दिया Right की जगह, कंट्रोल we, और यहाँ पे ये चेंज कर देंगे ए एंड एल, ठीक है। ये भी फॉर्मूला बन गया। इसको जल्दी से रन करवा के देखते हैं, ई की वैल्यू सारी फिल कर देगा ये। एफ एट करते हैं इसको जल्दी जल्दी, R A B A K I, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा हो गया मिड का। अब जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है हमारा वो आता है हमारा फर्स्ट नेम वाला। तो मैं क्या करता हूँ, इसको तो कर देता हूँ हाइड। अब ये अपने को चाहिए लेफ्ट और फाइंड का कॉम्बिनेशन, तब जाके आएगा ये फर्स्ट नेम। तो सबसे पहले क्या करना है अपने को इसमें, आ, ये सब कुछ ठीक रहेगा। सबसे पहले अपन ये करते हैं कि लेफ्ट का फॉर्मूला लिख लेते हैं। यहाँ पे लेफ्ट का फॉर्मूला क्या था हमारा, लेफ्ट ब्रैकेट स्टार्ट, रेंज देनी थी अपने को। रेंज में क्या करना था, रेंज में ये करना था कि रेंज हमारी थी, यहाँ से उठाना था अपने को फिगर्स ए टू से, इसमें से पिक करवानी थी, क्या पिक करवाना था, कॉमा मान लो पाँच डिजिट्स का मैं पिक करवाना चाहता था यहाँ पे, ठीक है तो मैं पाँच लिख देता हूँ यहाँ पे। तो ये पाँच लिख दिया मैंने। अब इसको एक बार को मैं कर लेता हूँ कमेंट और इसका फॉर्मूला क्या है? फाइंड का फॉर्मूला क्या था? देखो आ, इसमें वीबीए में फाइंड का फॉर्मूला है हमारा क्योंकि अपने को लेफ़्ट और फाइंड कंबाइन करना है तो एक बार फॉर्मूला लिख लेते हैं ना। तो इसका फाइंड का फॉर्मूला है यहाँ पे worksheet worksheet dot functions dot find ठीक है? तो ये फाइंड हो गया हमारा start argument one as string ठीक है? तो इसमें क्या फाइंड करवाना चाहते हो? तो मैं स्पेस फाइंड करवाना चाहता हूँ, सब कुछ वैसे ही सेम रहेगा। और दूसरा ये कह रहा है कि आर्ग्यूमेंट टू एज स्ट्रिंग ठीक है? तो अब आर्ग्यूमेंट टू में क्या होगा दोस्तों कि आप किसमें से फाइंड करवाना चाहते हो स्पेस को? तो मैं चाहता हूँ ए टू रेंज से स्पेस को फाइंड करवाना। तो मैं क्या लिखूँगा? Range bracket open A two right और फिर क्या लिखूँगा मैं? ब्रैकेट क्लोज अब क्या पूछ रहा है ये? वो तो ठीक है, आप वहाँ से फाइंड करवाना चाहते हो आर्ग्यूमेंट थ्री से, ठीक है? और अब ये पूछ रहा है कि कहाँ से काउंटिंग करवाना चाहते हो आप इसकी, कि कौन से आपको ये जानना ना पोजीशन जानना है कि स्पेस की पोजीशन कहाँ पे है। तो मैं कह रहा हूँ भाई पहले से ही काउंट कर they start एक ही डिजिट से मतलब वी से ही स्टार्ट कर दे बी से कर दे एस से कर दे, ऐसे नीचे नीचे, ठीक है? तो इसको कर देंगे हम लोग क्लोज ठीक है? तो ये हो गया दोस्तों। लेकिन दोस्तों एक प्रॉब्लम आएगी जहाँ भी जैसे मान लो ये फाइंड करवाएगा अपना, ठीक है, ये लेफ़्ट अब जैसे मैंने यहाँ पे ये कंबाइन किया हुआ है तो अब इसमें अगर मैं आपको कॉपी पेस्ट करूँ इन वैल्यूज़ को, इन वैल्यूज़ को उठा के कंट्रोल सी और पेस्ट स्पेशल कर दूँ इसको तो अगर मैं फिर इसको F2 करूँ, देख रहे हो F2 करने से क्या हो रहा है ये, यहाँ पे एक स्पेस आ रहा है, ये देख रहे हो मैं स्पेस बार बार कम कर रहा हूँ, फिर F2 किया, फिर एक स्पेस आ गया, साकिब में F2 किया, एक स्पेस आ गया। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि ये विराट जो है ये पाँच ही डिजिट्स का है, ठीक है ना, लेकिन ये जो आपका स्पेस की पोजीशन थी ये थी छः डिजिट पे। तो ये फाइंड जो है, जो फॉर्मूला पूरा लिखा हुआ है ये बता रहा है कि छः छः डिजिट ले लिया है मैंने, ठीक है। तो छः डिजिट को फाइव करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, यहाँ से करना पड़ेगा फाइंड के फॉर्मूले से minus one, right. Control C करेंगे और एंड करेंगे। अब देखो अगर मैं इसको कॉपी करूँ और पेस्ट स्पेशल करूँ और संदीप पे जाके देखूँ तो यहाँ पे देखो स्पेस नहीं आ रहा है, पहले स्पेस आ रहा था ना, देखो साकिब में भी स्पेस नहीं आ रहा है, कहीं भी स्पेस नहीं आएगा, क्योंकि हमने यहाँ से माइनस वन कर दिया। तो सेम यही करना पड़ेगा, यहाँ भी यही करना पड़ेगा कि ये फाइंड का फॉर्मूला लेंगे, लेकिन फाइंड में से क्या करेंगे, माइनस वन कर देंगे, ठीक है। तो ये तो हमारा फंक्शन बन गया फाइंड का। अब क्या है कि अपने को यहाँ पे फर्स्ट नेम प्रिंट करवाने हैं बी वाले सेल में, तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। और क्या करेंगे हम लोग, ये सब कुछ सेम रहेगा, एल भी सेम रहेगा आपका, रेंज आपकी हो जाएगी बी एंड एल, और वैल्यू क्या चाहिए आपको, वैल्यू चाहिए आपको ये वाली लेफ्ट वाली, ठीक है। तो ये लेफ्ट वाली कंट्रोल जेड कंट्रोल सी किया मैंने, लेफ्ट वाली वैल्यू चाहिए प्लस उसमें कंबाइन कर देंगे बाद में हम लोग वो। इसको थोड़ा इधर मैं खींच लेता हूँ जिससे थोड़ा बड़ा दिखेगा। तो यहाँ मैंने पेस्ट किया लेफ्ट का फंक्शन। अब लेफ्ट का ये पाँच के लिए तो हमने ये डिफाइन किया है ना ऊपर, ये फाइंड वाला फॉर्मूला, तो इसको पूरा कॉपी कर लेंगे हम लोग, ठीक है, कंट्रोल सी, और यहाँ पे पाँच के लिए ये हमने ये पूरा का पूरा पेस्ट कर दिया फॉर्मूला, ठीक है। तो दोस्तों एक चीज़ और आप कर सकते हो, इतना लंबा यहाँ पे आपने जैसे ये लेफ्ट वाला फंक्शन लिखा मैंने, फिर रेंज ए टू दिया, फिर इतना लंबा हमने इसको कॉपी पेस्ट किया यहाँ पे। तो एक काम कर सकते हैं हम लोग, इसकी जगह क्या कर सकते हैं, एक वेरिएबल और ले सकते हैं, ठीक है। जैसे dim L as a long लिया ना हमने, तो हमने फाइंड के लिए भी एक ले लेते हैं एफ एच लॉन्ग। इससे क्या होगा कि अपने को इतना बड़ा लिखना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग डिफाइन कर देते हैं एल की वैल्यू, एफ की value, F is equals to ये ले लेते हैं पूरा यहाँ तक, जिससे क्या है कि अपन छोटा सा एफ लिख देंगे वहाँ पे ना, तो भी अपना काम बन जाएगा। ये कंट्रोल we किया मैंने, और यहाँ से इतना लंबा लिखने की जगह हम लोग सीधा एफ लिख देंगे। यहाँ पे मैंने एफ लिख दिया, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज कर दिया। नीचे आ गए हम लोग, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई हमारी। आ, ये एफ की जगह एफ लिख दिया हमने और इसका एक वेरिएबल डिफाइन कर दिया एज लॉन्ग। अब दोस्तों क्या है कि अब अपने को ना ये जो ए टू रेंज है इसको भी डायनेमिक बनाना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो ए टू है इसको करेंगे डिलीट, क्योंकि अपने को रेंज भी तो चेंज करवानी है ना। ये वैल्यूज अपने को एक बार ए टू से पिक करवानी, फिर ए थ्री से पिक करवानी, फिर ए फोर से, फिर और फिर इसके बाद ये फर्स्ट नेम आएगा ना, सबका आएगा ना। तो यहाँ पे इसको हम करते हैं डायनेमिक। ए रेंज चाहिए अपने को, ए कॉलम फिक्स है अपना, एंड यहाँ पे ले लेते हैं ये दूसरा वाला वेरिएबल एल, अब क्या होगा, ये पहली बार तो रहेगा ए वन, यहाँ से वैल्यू पिक करेगा और फर्स्ट नेम आ जाएगा, फिर दूसरी बार आ जाएगा ए टू, क्योंकि एल चेंज होता रहेगा, ठीक है ना, सॉरी पहले आ जाएगा आपका ए टू, फिर ए थ्री आ जाएगा, क्योंकि दो से स्टार्ट हो रहा है ना। तो ऐसे ऐसे ये यहाँ पे आपका ये पिक करवाता रहेगा वैल्यूज और यहाँ पे ये फर्स्ट नाम देता रहेगा। एक तो ये वेरिएबल कर दिया हमने इसको, जिससे ये हमारी एफ की वैल्यू डायनेमिक हो गई, और दूसरा अपना को करना पड़ेगा लेफ्ट वाले को भी डायनेमिक एंड एल, क्योंकि इसकी भी तो वैल्यू चेंज करवानी है ना आपको, जो रेंज ले रहे हो आप, ये ए टू ए थ्री ऐसे ऐसे चेंज करवानी है, और ये तो पहले ही डायनेमिक हो रखी है। तो मैं सोच समझ रहा हूँ दोस्तों अभी हमारा कोड रेडी है, अगर मैं इसको चला के देखूँ तो ये चल जाना चाहिए। और मैं करता हूँ एफ एट, ये बी वाले कॉलम पे ध्यान देना, यहाँ पे आपका ये वैल्यू सही सही आएगी, आ, सारे फर्स्ट नेम ही आने चाहिए। एफ एट, एफ एट किया मैंने, विराट आ गया, देखो बाबर आ गया, ठीक है, साकिब आ गया, एफ एट किया, ये संदीप आ गया, अब करेंगे एफ एट तो लियोनेल आ गया। देखो दोस्तों कैसे हमने दो फॉर्मूले को कंबाइन करके और बढ़िया वीबीए कोड करके एक अच्छा सा कोड बना के फर्स्ट नेम भी प्रिंट करवा लिया। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब जरूर देना, जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। थैंक्स।